गुड मॉर्निंग सभी बच्चों को। uh, जो हमारा लेसन चल रहा है संचार माध्यम और प्रौद्योगिकी, ठीक है, संचार प्रौद्योगिकी, उसके तहत ही मैं आज ले रही हूँ छः पॉइंट दो संचार माध्यम मीडिया क्या है, ठीक है। रेडियो सुनते समय या टेलीविज़न देखते समय आप जो सुनते या देखते हैं वह आपको किसी न किसी रूप में प्रभावित करता है, ठीक है। क्वेश्चन आंसर मैं आपको के डाल देती हूँ, लेकिन आप लोग जो मैं लेसन को रीडिंग कर रही हूँ, ठीक है, रीडिंग कह सकते हैं इसको, और जब समझा रही हूँ तो आप इसको भी जो मैं लेसन डालती हूँ उसको भी आप अच्छे से देखा करो, पढ़ा करो, ठीक है। तो जो क्वेश्चन आंसर है आपको ईजिली समझ में आ जाएंगे, ठीक है, आप खुद भी कर सकते हो वो चीज़, है ना। तो वापस मैं अपने लेसन को ले रही हूँ। यह संचार माध्यम का प्रभाव है, चलिए इसके बारे में और पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सबसे अधिक विद्यमान घटक को पहचानिए। विज्ञापन आप लोग जानते हो, सारे जो मीडिया की चीज़ें हैं वे विज्ञापन के माध्यम से हमारे पास आ रही है, ठीक है। और विज्ञापन में बहुत ज़्यादा पैसा लगाते हैं और सारे पैसे वसूल किससे होते हैं? हम लोगों से होते हैं, उपभोक्ता से ही वसूल होते हैं ये सारे पैसे विज्ञापनों के माध्यम से। कई बार होता है कि विज्ञापन हमें भ्रमित कर देता है और कई बार और सही जानकारी भी हमें देता है, ठीक है। दोनों ही पहलू होते हैं हर चीज़ के। कार्यक्रम जिन्हें हम टीवी हम देखते हैं, थिएटर और टीवी पर जो फिल्में देखते हैं, अखबार में जो समाचार पढ़ते हैं, राजनेता का भाषण, कक्षा में शिक्षक द्वारा दिए गए अनुदेश अथवा किसी उपकरण को ठीक से काम न करने पर शिकायत या घर बैठे इंटरनेट द्वारा दी गई खरीद की, की गई। अभी वर्तमान में हम इंटरनेट के माध्यम से घर बैठे ही खरीदारी ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। इन सभी में सामान्य बात यह है कि इन संदेशों को विविध क्षेत्रों में पहुंचाने के लिए किसी न किसी माध्यम का प्रयोग किया गया है, ठीक है। उदाहरणतः जब हम किसी न किसी से बात करते हैं या किसी की बात को सुनते हैं, कहते हुए सुनते हैं कि हवा उस माध्यम के रूप में कार्य करता है और ध्वनि तरंग संच-, संचरित होती रहती है, क्योंकि कोई भी ध्वनि शून्य में संचरित नहीं हो सकती है। ध्वनि कहाँ पे होती है? हवा के माध्यम से हमारे तक पहुँचाती है संदेश। तो सबसे अच्छा संदेश का वाहक क्या हुआ? हवा, ठीक है। अतः संचार एक प्रक्रिया है, संचार माध्यम मीडिया ही एक साधन है जो कि धारणाओं, विचारों, भावनाओं, नए तथ्यों, अनुभवों आदि से प्रेषित और प्रसारित करने के लिए संचार के विभिन्न तरह का प्रयोग किया करता है, ठीक है। जनसंचार माध्यमों में संचार के लिए मूलतः आधुनिक प्रौद्योगिकी का ही प्रयोग किया जाता है, किंतु प्रौद्योगिकी की मात्र उपस्थिति ही जनसंचार की अभिव्यक्ति नहीं है। जनसंचार माध्यमों का लक्ष्य हमेशा भिन्न-भिन्न वर्गों के अज्ञानता नाम दर्शक श्रोता समूह होता है। क्या संचार माध्यम या मीडिया का अर्थ केवल रेडियो टीवी है? नहीं, इस प्रकार के उपग्रह संचार, कंप्यूटर, बेतार प्रौद्योगिकी भी इसमें शामिल है। मीडिया काफ़ी का परिवर्तन और विकास से गुजरा है। अब संचार प्रक्रिया के लिए मीडिया के रूप में असंख्य आधुनिक प्रौद्योगिकियों का उपलब्धि है। हमें जो भी संच, अभी प्रौद्योगिकी मिल रही है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा अथक प्रयास, बहुत ज़्यादा जो व्यक्ति रहे हैं देश उन्नति के करने के लिए, विकास करने के लिए अग्रसर रहे हैं, विज्ञान प्रौद्योगिकी, इसने बहुत ज़्यादा मनुष्य का साथ दिया है और उसका विपरीत असर भी देखा है। सब जगह दो चीज़ हमें दिखाई देती है, अच्छी और बुरी दोनों तरह की, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं बच्चों संचार माध्यमों का वर्गीकरण और कार्य, ठीक है। संचार माध्यमों का वर्गीकरण कैसे करेंगे और ये कार्य कैसे करेगा, ठीक है। संचार माध्यमों को दो वृत्त श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, पारंपरिक और आधुनिक संचार माध्यम। तो मैं पहली चीज़ आपके लिए ले लेती हूँ इस वीडियो में, पारंपरिक, और फिर आधुनिक बाद में लेंगे, ठीक है। पिछले कुछ समय पर अधिकांश ग्रामीण विस्तार कार्य पूर्णतः मेलों, रेडियो और पारंपरिक संचार माध्यमों पर निर्भर था। आज भी स्थिति कुछ ऐसी ही है। ग्रामीण दूरस्थ क्षेत्रों में अंतर्व्यापिक संचार माध्यम मुख्य रूप से संचार और सर्वाधिक प्रयुक्त और प्रभावी माध्यम है। अन्य पारंपरिक लोक संचार माध्यम का उदाहरण है कठपुतली, लोक नृत्य, लोक मंचन, मौखिक साहित्य, मेले, त्योहार, अनुष्ठान, प्रतीक, संकेत, पोस्टर, पत्र पत्रिकाओं, अन्य स्थानीय मुद्रित सामग्री। पुरातन काल से ही विभिन्न पारंपरिक लोक संचार माध्यमों का उपयोग संचार के देशों देशी माध्यमों के रूप में किया जा रहा है। इसके कुछ अति लोकप्रिय उदाहरण है पारंपरिक लोक रंगमंच में नाट, नाटक जैसे कि जात्रा बंगाल, रामलीला, नौटंकी उत्तर प्रदेश, विदेसिया बिहार, तमाशा महाराष्ट्र, यक्षगान, दशावतार कर्नाटक और भवाई गुजरात। इस प्रकार के विभिन्न मौखिक साहित्य या संगीत के मिश्रित रूप में मूलतः लोक या जनजाति तीय गीत नृत्य जैसे कि बोल, भतिया, भतियाली बंगाल, स्ना, दारूरिया मध्य प्रदेश, दुहा, गरबा गुजरात, चक्री कश्मीर, भांगड़ा, गिद्दा पंजाब, कजरी, चेती उत्तर प्रदेश, आल्हा उत्तर प्रदेश, बिहार, पोंडा, लावली महाराष्ट्र, बिहू असम, मांड, पनिहारी, चारनो भाटो राजस्थान द्वारा गाए जाने वाले गीत शामिल है। देश के उत्तर पूर्वी व अन्य जनजाति समूह में ऐसे विभिन्न ढोल महोत्सव है जिसमें ढोल व अत्यंत लयबद्ध तालों से के साथ नाच गान का आयोजन किया जाता है। अनेक प्रकार के कठपुतलियाँ कार्यक्रम भी मनोरंजन के साथ साथ संदेश पहुँचाने के आम संचार माध्यम की भूमिका निभा रही है। इसमें सबसे आम है डोली, डोरी से नचाए जाने वाली कठपुतली सूत्रधारिका, जिसका प्रवचन मुख्यतः राजस्थान व गुजरात में हुआ है। छाया कठपुतली जो देश के दक्षिणी हिस्सों में अधिक प्रचलित है। इसके साथ ही असंख्य त्यौहार, मेले, सामाजिक अनुष्ठान, उत्सव, यात्राएँ जो भी देश के भर में विभिन्न समुदाय के संदेशों, अभिव्यक्तियों, भावनाओं, परंपराओं का संप्रेक्षण है। बदलते समय के साथ यह स्पष्ट है कि पारंपरिक संचार माध्यम आधुनिक दर्शक श्रोताओं के लिए विविध जानकारियाँ, सूचना संबंधित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए न तो पर्याप्त है और नहीं पूर्णतः समर्थ है। अतः संचार माध्यमों की अनेक नई प्रौद्योगिकी लोकप्रिय बन गई है। पुरानी पारंपरिक जो संचार माध्यम है, हम उसका भी प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन वर्तमान में हम नई प्रौद्योगिकी का प्रयोग भी संचार माध्यमों के लिए कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके आधुनिक संचार माध्यमों को लूँगी बच्चों, ठीक है।